Dr. Sanduk Ruit हजारों लोगों को रोशनी प्रदान करने वाले एक कल्पनाशील सर्जन Dr. Sanduk Ruit, जिनका नाम cataract surgery में क्रांतिकारी परिवर्तन के साथ जुड़ा है, 1954 में nepal के एक छोटे से गांव में पैदा हुए। रुइत अपने माता-पिता की छह संतानों में दूसरे नंबर पर थे। कई साक्षात्कारों में रुइट ने उल्लेख किया है कि उनके लिए सबसे दर्दनाक उनकी छोटी बहन यांगला की मृत्यु थी। 15 साल की उम्र में तपेदिक से उनकी मृत्यु हो गई, क्योंकि परिवार इतना गरीब था कि इलाज का खर्च नहीं उठा सकते थे जिससे उनकी जान बचाई जा सकती थी। कई साक्षात्कारों में रुइट ने कहा है कि इस नुकसान ने उन पर एक मजबूत छाप छोड़ी और उनके अंदर एक डॉक्टर बनने और गरीबों के लिए काम करने का संकल्प पैदा किया। उनका सफर विनम्र शुरुआतों से लेकर एक वैश्विक नेता बनने तक है, जो इंसानियत के प्रति उनके अडिग समर्पण का प्रतीक है। nepal में अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने के बाद संदुक का अध्ययन उसे 1986 में ऑस्ट्रेलिया ले लिया। वहां fred hollows के साथ मिलकर उन्होंने कम लागत में cataract surgery के लिए लेंसेज लाने की एक मिशन पर काम किया। उनका सहयोग एक नए युग की शुरुआत की ओर मुख किया और उन्होंने सार्वजनिक स्वास्थ्य में क्रांति का पूर्वानुमान किया। 1995 में रुइट ने खुद को एक स्वतंत्र संगठन स्याहारी surgery इंटरनेशनल की स्थापना करने का निर्णय लिया, जिसका उद्देश्य था सस्ती से cataract surgery प्रदान करना और लोगों को दृष्टि प्रदान करना जो इस सुविधा से वंचित थे। संदुक रुइट ने अपने दौरे को nepal, Bharat, Bangladesh, Bhutan, Indonesia, Vietnam, Africa और दक्षिण अमेरिका जैसे कई देशों में बढ़ाया। उनकी टीम ने वहां अज्ञानता और गरीबी से पीड़ित लोगों की मदद की और cataract surgery के नवीनतम तकनीकी उन्नति के साथ हजारों मरीजों को दृष्टि प्रदान की। संदुक रुइट को उनकी मेहनत और समर्पण के लिए कई पुरस्कारों से नवाजा गया है। 2007 में उन्हें ऑस्ट्रेलिया के सर्जनों को पढ़ाने और प्रशिक्षण देने, तकनीकी नवाचार में उनके काम के लिए ओनर्डर ओनफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया। उन्हें 2006 में अंतर्राष्ट्रीय समझ के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी नवाजा गया। उन्होंने एशिया ओनएफ the year 2007 से भी सम्मानित किया गया, जिसमें उन्हें नई दिल्ली में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉ अंबुमणि रामदास ने सम्मानित किया। डॉ संदुक रुईत के लिए संघर्ष और योजनाएं कभी समाप्त नहीं होती। उनका सपना है कि वह दुनिया भर में और भी अधिक लोगों को दृष्टि प्रदान कर सकें और उनकी नईतम तकनीकों का लाभ ले सकें। डॉ संदुक रुइट ने अपना समर्पण लाखों लोगों को विश्व भर में दृष्टि प्रदान करने में किया है। Subscribe A3 Studio and stay tuned for next inspiring video. We are so thankful to our viewers. Please share, like and comment.